Welcome back friends, this is current affairs funda. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Error Spotting की और ये हमारा पार्ट नंबर एट होगा। जैसा कि आपके ibps po के एग्जाम्स में एक कंप्लीट सेट आता है, तो यहाँ पर हम आपको एक कंप्लीट सेट के बारे में डिस्कशन करेंगे और उसमें कौन सी एरर है, किस पार्ट में है, इसके साथ में उन रूल्स के बारे में भी जानेंगे कि कौन सी एरर वहाँ पर क्यों आई है। ओके, तो जैसा कि कोई भी आप एग्जामिनेशन अगर के लिए अपीयर करने जा रहे हैं तो वहाँ पर ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। तो अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, साथ में इस वीडियो को शेयर करें। एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, अभी तक हमने पार्ट वन से लेकर सेवन तक के पार्ट इशू किए हैं, तो आप इस वीडियो के नीचे Playlist में जाएं और सारे के सारे सेवन पार्ट्स को आप देख लें ताकि आपका एक कंसेप्ट क्लियर हो जाए वहां पर। ओके, क्योंकि हमने वहां पर कंप्लीट सॉल्यूशंस उनके दिए हुए हैं डिस्क्रिप्टिव फॉर्मेट में। ओके, तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। इसमें कहा गया है the airplane was overloaded, there was something wrong of the battery and the engine was making a queer noise, no error. तो देखो, सबसे पहले हमें कंप्लीटली जब सेंटेंस को हम पढ़ते हैं तब हमें समझ में आ जाता है कि किस पार्ट में थोड़ा सा ऑड लग रहा है। यहाँ पर लिखा है there was something wrong of the battery. तो देखो, कभी भी आप ध्यान रखना कि यहाँ पर पहले बात तो ऑफ का यूज नहीं होगा क्योंकि विद का यूज होगा। अब ऐसा मैं क्यों करने जा रहा हूँ, क्योंकि इसका रीजन ये है कि कभी भी कोई रॉन्ग का केस हो, कोई गलत हो जाए या फिर कोई बैड सिचुएशन आ जाए, कोई कंडीशन जो है वो बैड कंडीशन आ जाए या आउट ऑफ ऑर्डर कहते नहीं है कि खराब या खराब होने की स्थिति की बात वहां पर अगर की जाए तो दोस्तों यहाँ पर प्रिपोजिशन जो कौन सी यूज होगी, विद का हम यूज करते हैं। फाइन, तो ये आप रूल नोट डाउन कर सकते हैं, खराब होने या खराब स्थिति की बात की जाए तो वहां पर हम विद का यूज करते हैं रॉन्ग के साथ में यहाँ पर। ओके, अब कैसे कुछ और एग्जाम्पल्स की बात मानते हैं। तो देखिए, जैसे आपने कहा there is nothing wrong with you, अगर मैंने कह दिया there is nothing wrong with you, तो देखो मैंने क्या करा, रॉन्ग के बाद विद का यूज किया। और एक सेंटेंस की अगर मैं और बात करूं, जैसे मैंने कहा what is the wrong with the battery, अगर मैंने कहा what is the wrong with the battery, तो यहां पर भी सिचुएशन क्या है, बैटरी की आ रही है खराब होने की सिचुएशन, इस वजह से हम रॉन्ग के साथ किसका यूज करेंगे, विद प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। तो रूल बहुत ज्यादा क्लियर है कि कभी भी खराब या खराब होने की स्थिति में अगर बात हो रही हो तो इसके बाद जो हम प्रीपोजिशन का यूज करेंगे वो कौन सी प्रीपोजिशन होगी हमारी, विद प्रीपोजिशन होगी। फाइन, और जो दो सेंटेंस मैंने बताए उनको भी हम नोट डाउन कर सकते हैं। इसमें मैंने कहा है there is nothing wrong with you, fine. या फिर अगर मैं कहूं what is the wrong with the battery, अगर मैंने कह दिया what is the wrong with the battery, Fine. तो देखो यहाँ पर हमारा किसका यूज हुआ है, रॉन्ग के साथ विद का हमने यूज किया है, क्योंकि सिचुएशन जो है यहाँ पर एक अकर हो रही है और वो क्या है, बैड सिचुएशन की यहाँ पर बात की जा रही है, इस वजह से। ओके, सेकेंड क्वेश्चन की बात की जाए, यहाँ पर क्या है, a thorough inquiry in the misappropriation of funds is now imperative to bring the guilty to the book. देखो यहाँ पर बात क्या हो रही है, फंड्स के ऊपर एक इंक्वायरी का गठन किया गया है, misappropriation of the funds मतलब उसका मिसयूज एक तरह से किया गया है, इस वजह से एक इंक्वायरी बनाई गई है। तो कभी भी आप ध्यान देना कि यहाँ पर ऑफ तो नहीं लगता है, क्योंकि इंक्वायरी के साथ में हम क्या यूज करते हैं, इंक्वायरी इनटू अ केस। एक वर्ड आप यहाँ पर नोट डाउन कर लो, इंक्वायरी इनटू अ केस। हमेशा यही स्ट्रक्चर आपको फॉलो करना होगा, या फिर हम कह सकते हैं इंक्वायर्ड इनटू भी आपने सुना होगा। तो इस वजह से यहाँ पर क्या होगा, ऑफ की जगह पर हम किसका यूज करेंगे, इनटू हमारा ठीक होगा। तो किस पार्ट में एरर है, पार्ट बी में हमारी एरर है। आपने देखा होगा, अगर एक सेंटेंस आपने और सुना होगा, मैंने कहा the police inquired into the case, fine. या फिर हम बात करें the commission has ordered an inquiry into this case. Okay, इसको भी आप नोट डाउन कर लो, the commission has ordered an inquiry into this case. Fine. तो देखो इंक्वायरी के बाद क्या है, इनटू का यहाँ पर यूज हुआ है, और इंक्वायर्ड के बाद भी क्या, इनटू का यूज हुआ है। तो ये जो करेक्ट फॉर्मेशन है इस स्टेटमेंट का, यहाँ पर आप इसको याद रखिएगा। फाइन। नेक्स्ट नंबर थर्ड की अगर मूव करें तो इसमें कहा है the brilliant success in the examination as well as his record in the sports deserve high praise. Okay, तो यहां पर किसी भी तरह की कोई एरर नहीं है। सबसे कॉम्प्लेक्स सिचुएशन यही वाली आती है। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूं, क्योंकि दोस्तों आप देखते हैं कि आप जब भी कोई सेंटेंस पढ़ते हैं तो कभी कभी आपको कोई एरर वहां पर नहीं समझ में आती और आप सोचते हैं यार ऐसा तो हो ही नहीं सकता है, इस पार्ट में कहीं ना कहीं तो एरर होगी। तो इस वजह से आप कभी भी ए बी सी लगा देते हैं, लेकिन वहां पर ऐसा मत करेगा। अगर ये सारी चीजें आपसे प्रैक्टिस से आएंगी तो इसका कोई लॉजिक नहीं है। Error Spotting अपने आप में बहुत टिपिकल तब माना जाता है जब आपकी ग्रामेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपको प्रीपोजिशंस, आर्टिकल्स, ये सारी चीजें और टेंसेस अगर ये क्लियर नहीं है तब आप यहाँ पर थोड़ा सा अटक जाते हैं। फाइन। तो कुछ लोग साउंड के अकॉर्डिंग इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, तो मैं कहूंगा बिल्कुल आप अवॉइड कर दें। आप कहेंगे सुनने में अच्छा लगता है तो डेफिनेटली होगा, grammar में सब कुछ सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन एग्जैक्टली बैकग्राउंड में क्या चल रहा होता है वो सब कुछ अपोजिट होता है। ओके, इस वजह से मैं आपको कहना चाहूंगा कंप्लीटली आप कोई भी grammar की बुक को फॉलो करें। वैसे हम कवर करने की कोशिश करेंगे कि कंप्लीट grammar को यहाँ पर अपलोड करें, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि grammar अपने आप में बहुत वास्ट है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के कंसर्न जो भी मैं टॉपिक्स यहाँ पर आपको पढ़ाऊंगा वो मैं वन बाई वन आप तक डिस्कस करता रहूंगा। फाइन। नंबर नेक्स्ट की अगर बात की जाए, इसमें कहा गया है while travelling via train on a hot summer night an argument rose between two passengers in our compartment. Fine. तो देखो बहुत ध्यान से यहां पर देखना, कभी भी अगर हम ट्रेवल करते हैं या फिर हम कम की बात यहां पर करेंगे या फिर हम यहां पर गो की बात करते हैं। ओके, अगर मैं इन तीन वर्ब की यहां पर बात कर रहा हूं एग्जाम्पल के तौर पर, ओके, और मैंने जो इनका यूज करा है वो किसी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के साथ में यूज किया है। फाइन। मैंने क्या कह दिया यहां पर कि ट्रेवल बाय ट्रेन, जैसे मैंने कह दिया ट्रेवल, अब मैं ट्रेवलिंग कर रहा हूं, ट्रेवल मैंने वाई लिखा है यहाँ पर, ठीक है। और कभी भी आप देखते हैं कम, कम के बाद भी वाई का यूज होता है और गो के बाद भी बाय का यूज होता है। तो इसके बाद अगर यहाँ पर कोई भी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन आता है, एम ओ टी, इसका मतलब क्या हुआ, मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन। ओके, जैसे मैंने कह दिया कि कोई बस की बात कर रहा है, कोई ट्रेन की बात कर रहा है, तो अगर मैंने यहाँ पर बस का यूज कर दिया या ट्रेन का मैंने यूज यहाँ पर कर दिया, तो इस ट्रेन से पहले यहाँ पर कोई भी आर्टिकल जो है वो नहीं आएगा। मतलब आप लिख लो यहाँ पर नो आर्टिकल। ओके, ये इस तरह से आप फिगर आउट कर लो अपनी कॉपी में ताकि आपको मिसयूज, आपको जल्दी इस तरह से गलतियां ना हो। फाइन। तो यहाँ पर वाई अ ट्रेन के स्थान पर ए जो है ये हमारा नहीं यूज होगा, मतलब बाई ट्रेन होता है, बाई अ ट्रेन नहीं होता है। फाइन, बाई ट्रेन होगा। ओके, अगर मैं ट्रेवलिंग कर रहा हूँ, ओके, इस सिनेरियो में अगर हम बात करें तब, ओके, क्योंकि हम अगर कोई भी एक ट्रांसपोर्टेशन बता रहा है या कोई साधन की बात की जा रही है तो आर्टिकल का वहां पर यूज नहीं होता है। ओके, एक एग्जाम्पल के तौर पर आपको और बताना चाहूंगा, यहां पर मैंने कह दिया he comes here by car. अब अगर मैं लिख दूं he comes here by a car तो ये गलत हो जाएगा, बाय कार ही ठीक है हमारा। फाइन, तो ये हमारा बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस होगा। ओके, तो इस तरह से हमें ध्यान रखना होगा इन टाइप की एरर्स के लिए भी। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें कहा गया है I can not find where has he gone though I have tried my best. देखो सेंटेंस देखने में आपको बहुत अच्छा लग रहा है और आपको लग रहा है कि यहाँ पर कोई एरर नहीं है, लेकिन कभी कभी ऐसा नहीं होता है। देखो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा जो यहाँ पर लिखा है वेयर हैज he gone, तो पहले तो इस पूरे के पूरे अगर सेंटेंस को मैं हिंदी में कन्वर्ट करूंगा तो यहाँ पर किसी भी तरह का क्वेश्चन जनरेट नहीं हो रहा है। यहाँ पर ये बेसिकली एक कथन कहा गया है कि I can not find, ठीक है, मैं उसको ढूंढ नहीं सका, वेयर हैज he gone ये नहीं होगा, इसके प्लेस पर क्या होगा, वेयर he has gone.
Where he has gone, I have though I have tried my best. तो यहाँ पर जो बेसिकली क्या कहा जा रहा है कि एक स्टेटमेंट की बात की जा रही है। तो कंप्लीट अगर मैं स्टेटमेंट की बात करूं तो ये हमारा स्टेटमेंट बनेगा, लेकिन एग्जाम यहाँ पर क्या बनाया गया है, यहाँ पर आपको वेयर हैज he gone, मतलब एक तरह से आपको ये फॉर्मेट आपका नहीं होगा क्योंकि हमारा जो सेंटेंस है वो क्वेश्चन मार्क की ओर मूवमेंट नहीं जा रहा है। फाइन, तो इस वाले पार्ट में एरर है और इसका करेक्ट वर्जन हमारा क्या बनेगा, where he has gone. Okay, अब आपको ये चीज समझ में आ गई होगी। जैसे एक लाइव एग्जाम्पल की अगर मैं बात देना चाहूं तो मैंने कह दिया what has she done, what has she done, ये मैंने एक क्वेश्चन आपसे पूछा है। फाइन, तो अगर किसी बंदे ने यहां पर रिप्लाई किया, उसने कह दिया I do not know what she has done. Fine, तो ये हमारा क्या होगा, ये हमारा स्टेटमेंट होगा। फाइन, तो in the same way where has he done का क्या बनेगा, where he has done, where he has gone. Okay, तो इन चीजों को मुझे समझने की जरूरत पड़ेगी। फाइन, तो ऐसी अगर छोटी छोटी गलतियां हैं जिनको हम ध्यान में रखेंगे तब हम इन टाइप के प्रॉब्लम्स को रिमूव कर सकते हैं। फाइन, लेकिन बेसिक कंसर्न क्या है कि हमारा टेंसेस के ऊपर हमें अच्छी पकड़ होनी चाहिए और जिस स्टूडेंट्स की हिंदी जितनी स्ट्रांग होगी कि मतलब वो उस सेंटेंस को जज कर ले रहा है, फाइन, तो उस क्वेश्चन को बनाने में उसको प्रॉब्लम्स नहीं होंगी। Fine, so friends, thank for watching this video, keep like, comment and share on this video. अगर आपका कोई डाउट है तो आप जरूर क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और साथ में आप हमारा फेसबुक का पेज और फेसबुक का ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लें। सो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें यहाँ पर क्लिक करके, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अपडेट्स आप तक आ सकें। So thank you friends, have a good day.